Hello everyone, we are back and this time we are going to start with the first topic related to mechanics. गये बार जो lecture हुआ था उसमें हमने डिसकस किया कि mechanics होता क्या है, उसके अंदर हम क्या-क्या पढ़ते हैं, क्या-क्या नहीं पढ़ेंगे इस semester में. इस बार हम देखते हैं कि उस mechanics के अंदर जो सबसे पहले topic से हम मिलेंगे, या फिर जो topic हमें शायद आगे हर lesson में use होने वाला है, वो topic है, resolution of force. Now, what is the meaning of resolution of force? पहले force की बात करते हैं. Force क्या होता है? Force एक ऐसा physical quantity होता है, जो किसी भी body के motion में बदलाव ला सकता है. एक रुके हुए body को move करवा सकता है, एक moving body का ए direction को बदल सकता है, एक moving body को रोख सकता है, तो force किसी भी body के motion में बदलाव ला सकता है. That is called as force. Physical quantity which can change the state of motion of a given body. तो अपना force. Resolution क्या है? Resolution word हमने पहले सुना हुआ है. Resolution इसने force से जुड़ा हुआ नहीं है. Resolution एक ऐसा word है, जो generally vectors से जुड़ा हुआ है. Vectors, जिनके पास direction होता है. तो अगर हम किसी physical quantity के direction को divide करना चाहते हैं, या फिर किसी force को दो पार्ट में divide करना चाहते हैं, ताकि नतीजा वही मिले जो original force का था, उसको हम लोग बोलते हैं, resolution of vectors. और resolution of force. तो अभी हम देखेंगे resolution of force. resolution of force शुरू करने से पहले एक छोटा सा example ले ले लेते हैं. सपोज यह एक नदी है, एक पतली सी नदी. और यहां उपर से देख रहे हैं, तो टॉप व्यू अपर से दिखने के नदी ऐसा दिख रहा है. और इसके अनरे एक boat है, यहां पे एक boat है. और boat का, ऐसे मान के चलते हैं कि boat के पास कोई ऐसे drive करने वाला वो चपू रहता है, वो नहीं है, नहीं boat का motor है, motor खराब हो गया है. अब boat बीचो बीच अटक गई है. अब boat का उनको आगे लेके जाना है, कैसे लेके जाना है? आगे, इस तरफ लेके जाना है. तो अब boat में दो रसियां है, हमने क्या की? अभी एक रसि हमने इस bank में पेका, इस side, और एक रसि हमने यहां पेका. और यहां पे हमारे दो फ्रेंट थे, यहां पे हमारा फ्रेंट था A, यहां पे हमारा फ्रेंट था B, अब उनको बोला कि खीचो. अब यह दोनों obviously पानी के अंदर आके तो खीच नहीं सकते, तो यह लोग बाहर से ही खीचने आवाले हैं. अपना A खीचेगा इस तरफ, एक force है F A, अपना B खीचेगा इस तरफ, एक force है F B, F A इधर की तरफ जा रहा है, F B इधर की तरफ जा रहा है, बट बोल्ट कि इधर जाएगा, बोल्ट बीच में जाएगा ऐसा, तो बोल्ट के उपर जो resultant force लगा, वो था F, बट यह resultant force F पैदा करने के लिए, जो components की जरुवत थी, वो थे F A and F B, so F A and F B are the components which together acting on the board, are producing a resultant F, so हम इसको अगर बोल्ट होकर यह सब हटा के देखें, तो यह force F पैदा करने के लिए, हमें दो component की जरुवत पढ़ रही है, F A और F B, so this process of separating, segregating the resultant force into two components is called as resolution, तो यह क्या है F, resultant force, resultant, F A और F B, यह दोनों क्या है, components, so these are components, तो resultant को जब हम components में divide करते हैं, उस process को क्या बोलते हैं, इस पूरे process को हम क्या बोलेंगे, resolution, resolution of force, so how can we define resolution of force, resolution of force is the process in which we divide, we resolve the force, resultant force, into two components, is it always two components, जरुए नहीं है, जरुए नहीं कि हमेशा दो ही component हो, multiple components हो सकते हैं, जैसे कि जरुए नहीं कि हमेशा हमेशा हमरे पाद दो ही friends ते जो बाहर थे, हो सकते हैं, आपने बस चार रसी थे, चार हो हमने फेका, एक, दो, तीन, चार, और दो friend और आ गए, उन्होंने खीचा, तब भी बोट इदर जा रहा है, so you can have multiple components, multiple मलनब कितना, infinite, for a given force, for a given resultant, you can have infinite components, right, but हमारे इस semester के दौरान, हमें इस infinite component, इतने सारे components की ज़रूरत नहीं है, हमें दो special components चाहिए, और हम पूरा अपना ध्यान उन्हीं दो special components पर रखेंगे, और उन्हीं दो special components के साथ आगे जाएगे, क्यों है ये special, और कौन से है ये special components, so उसके लिए पहले ये देख लेते हैं, let us assume we are having a force F, ये अपना resultant है, F, resultant force, इतना force हमको पैदा करवाना है, resultant force, तब हम उसको दो component में divide कर रहे हैं, एक component इधर, और एक component इधर, क्या खासियत है इनके बीच, the important point is, these two components F, A and F, B are such that they are perpendicular to each other, जब ऐसा होता है, जब दो components किसी given force के perpendicular होते हैं, एक दूसरे के साथ, एक दूसरे के साथ, तो इन दोनो components का हूँ बोलते हैं, rectangular components, they are called rectangular components, so कौन से हैं यहाँ पर rectangular components, F, A and F, B are rectangular components, किसके, F के, F के, F के दो component, F, A, F, B, rectangular components, क्यों बोलता है था rectangular, reason यह है, कि जब अगर हम इस parallelogram को complete कर दें, तो यह एक rectangle बन जाता है, और उस rectangle का जो diagonal है, को हम आगर हम आगर रस बन जाता है, that is why they are called as rectangular components, so, what are rectangular components, rectangular components of any given force, rectangular component of any given force, are two components such that they are perpendicular to each other and the resultant of these two will give you the resultant force, so, these are called as rectangular components, right, now from rectangular components or now that we know rectangular components, let's go further and find out, कि rectangular components के values हम कैसे निकाले है, तो उसके लिए एक छोटा example दिखते है, let's assume this is our y-axis, y-axis and this is our x-axis, x-axis, this is our origin, origin पे एक force काम कर रहा है, let's assume origin पे ये force काम कर रहा है, अपना f resultant force, 10 newton का, और हम चाहते हैं, इसको resolve करें, इसको divide करें, कितने component पे, 2 component, कैसे 2 component, 2 components ऐसे, कि दोनों एक दूसरे को perpendicular हो, तो हम क्या करेंगे, एक component हम along x-axis ले लेंगे, एक component हम along y-axis लेंगे, such that अगर इसको पूरा कर दो आप, इधर से एक line ड्रॉ कर दो, इधर से एक line ड्रॉ कर दो, तो इक पूरा rectangle बन जाए, तो यह अपना x-component, और यह अपना y-component, ठीक है, कैसे होने चाहिए, यह दोनों ऐसे component होने चाहिए, एक दूसरे को perpendicular, और इन दोनों का जो effect है, इनका जो नतीजा है, resultant है, वो 10 Newton का मिलना चाहिए, तो अगर f 10 Newton का है, तो fx कितना होगा, और fy कितना होगा, या फिर fx और fy कितने होने चाहिए, ताकि दोनों मिला के 10 Newton का असर पैदा करें, उसके लिए एक और चीज़ important है, हमें पता करना हमें दिया जाएगा, कि यह angle कितना है, तो यह अगर से एक angle हमें दिया जाएगा, याद रखना है, वो component जिसके साथ angle जुडा हुआ है, वो हमेशा cos component होता है, और वो component जिसके साथ angle नहीं जुडा हुआ है, वो component जिसके साथ angle नहीं जुडा हुआ है, वो sine component होता है, F sine 30, F का value कितना है अपना resultant का 10, so 10 cos 30, इसको आप calculate कर लोगे, जो उसका value मिल जाएगा, F sine 30, 10 sine 30, चीक है, Fx, the component along x axis, Fy, the component along y axis, Fx के सवाथ angle था, इसके लिए cos component, Fy के पास angle नहीं था, इसके लिए sin component, तो मतलब, अगर ऐसा होता, let's assume, कुछ ऐसा होता, F इदर रहता, F is equal to 10 Newton, और ये angle दिया होता, मैं सपोस 70 degree है, तो ये बन जाता हमारा y component, Fy, और ये बन जाता हमारा x component, Fx, तो अभी x component, cos component है की sin component है, कैसे पता चलेगा, angle देखो, कौन सा angle दिया है हमें यहापे, 70 degree, 70 degree x के साथ जुड़ा है की y के साथ जुड़ा है, y के साथ, तो अगर वो y के साथ जुड़ा है, तो y बन जाएगा हमारा cos component, और क्योंगी x के पास यह angle नहीं है, इसके लिए x बन जाएगा हमारा sin component, 10 sin 70 degree, understood, ये चीजब बिठा ले नहीं है, हमेशा, जिस component के पास angle होता है, वो cos component बनता है जिस component के पास angle नहीं होता वो sin component बनता है angle है cos component angle है cos component angle नहीं है sin component angle नहीं है sin component जण take some time, reflect on this okay so now that we know what is resolution of forces let's take some example related to resolution of forces now by the way resolution of forces जो पाट है चाइड अलग सा question ना आए कि resolve this forces, resolve that forces but जितने भी examples हम देखेंगे कोई भी lesson की अंदर उसकी अंदर resolution of forces का पाट आएगा ही आएगा so make sure कि ये पाट हमारे दिमाग में अच्छी तरह clear है तो ही हम आगे बढ़ सकते हैं otherwise हर एक problem में हम अच्केंगे okay so let's take a let's start with a very simple one first one suppose this problem is like this अपने पास एक force है this force is of 50 Newton 50 Newton का force and it is making an angle of 40 degree with the horizontal 50 Newton का force acting at an angle of 40 degree with the horizontal अब हमको इसको resolve करना है question ऐसा आता है resolve this forces into two components one horizontal component second vertical component horizontal and vertical component या फिर x component and y component so let's resolve this force क्या करेंगे सबसे पहले हम इस forces के दो component draw कर लेते हैं दो component ऐसे और ऐसे याद रखना बहुत अच्छी तरह याद रखना components के arrow components के arrow ऐसे होने चाहिए कि इन दोनों arrow के बीच में ही resultant आए resultant का arrow हो so component के arrow के बीच में ही resultant का arrow होना चाहिए तो ही वो components कहला है so two components along x-axis horizontal component along y-axis vertical component अब इसके value find out करते हैं resultant कितना है 50 resultant 50 है तो x-axis पे इसका कितना असर होगा पहले ये check कर लें कि angle किसके पास है angle x component के पास है कि y component के पास है angle 40 degree x के पास है तो x क्या बन जाएगा f cos 40 angle इसके पास नहीं है तो y क्या बन जाएगा f sin 40 f का value अपना कितना f मतलब हमेशा resultant f का value कितना है हमारा 50 so 50 cos 40 degree ये अपना horizontal component 50 sin 40 degree ये हमारा vertical component we can use the calculator and find the value the values comes to roughly around I think 38.3 newton 38.3 newton and this comes to roughly around 32.14 newton शायद मुझा mistake हो गया होगा आप एक बास calculation check कर लें बट ये number important नहीं ये तो calculator अपना part कर लेगा हमारे लिए क्या समर्जना important है कि result कैसे किया गया कैसे किया गया resultant जो था उसको दो perpendicular आपस में perpendicular components हमने बनाए along x-axis horizontal component along y-axis vertical component फिर क्या देखना है angle किस के पास है किस के पास है angle f-x के पास तो ये cost component बन जाएगा ये sign component बन जाएगा fine if this is clear let's move to the a bit more difficult one now suppose we have something like this difficulty level थोड़ा थोड़ा हम बड़ा दे चलेंगे पहले हमने x-axis के साथ देखा था आप y-axis के साथ देखेंगे तो ये value हमें दिया गया है this is 650 newton तो हमारे resultant का value है 650 newton हमारे 650 newton का एक force है कैसे काम कर रहा है 650 newton 650 newton straight काम कर रहा है के angle पह है angle पह है कितने angle पह है 20 degree angle पह है so 650 newton is making an angle of 20 degree along x-axis और along y-axis yes it is along y-axis so let us resolve it into two components horizontal component and vertical component again हमें याद रखना है components के arrow ऐसे होने चाहिए की resultant का arrow उनके बीच में आए इन दोलों के बीच में आए got it so downward and left ये दोनों के component ये vertical component इसको f y कर देते है horizontal component f x कर देते है angle किस के पास है f x के पास कि f y के पास the angle 20 degree 20 degree किस के पास है y के पास ये कौन सा component बाले का cos या साई cos component so f y becomes f cos 20 degree and f x becomes f sin 20 degree f का वाले कितना आपना 650 into cos 20 and this becomes 650 into sin 20 the calculation comes to this is 610.8 Newton and this is 222.3 Newton now ये अगर समझा है एक चीज़ और हमें ध्यान में रखना है अगर स्रिफ question ये है कि resolve the given force into two components along the horizontal axis and on the vertical axis तो final answer हम ऐसा लिखेंगे देखो final answer कैसा लिखा जाएगा f x horizontal component is equal to कितना है 222.3 Newton अब ये horizontal component है ना horizontal component इदर right की तरफ काम करेगा ये left की तरफ काम करेगा तो अपना component किस की तरफ काम कर रहा है left की तरफ तो यहाँ पे हम एक arrow दिखा देंगे left की तरफ काम करेगा very important it shows in which direction the component is acting कभी-कभी इदर minus लिखते हैं यादे partition sign left की तरफ होगा तो minus right की तरफ होगा तो positive फिलाल के लिए हम उस चीज़को उपर नहीं जाएगे तो यह जादा confusion create करेगा हम बस ऐसे दिखा देंगे 222.3 Newton का component जो है वो horizontal axis में काम कर रहा है left की तरफ अगर यह ऐसा लिखे जेंगे तो Y कैसा लिखेंगे 610.8 Newton acting towards the downward Y axis नीचे की तरफ काम कर रहा है downward Y axis obviously अगर आप mathematical partition sign के साथ लिखोगा तो यह भी negative होगा यह भी negative होगा बट यहां पे हम negative sign के सामाल नहीं करेंगे हम arrow से दिखाएंगे की कौन से direction की तरफ काम कर रहा left on the horizontal axis downward on the vertical axis I hope this is clear then we can move to one more question just have a look at it get a feel of it understand it and if there are any doubt write it down and try to find out can we find some answer over here now the next one next one is like this we are having an inclined surface force नहीं है inclined surface यह अपना surface है inclined surface कितने angle पे है 45 degree angle पे यह inclined है और इसके उपर एक force काम कर रहा है यहां पे कितने newton का यह force काम कर रहा है यह एक surface है और यह एक force काम कर रहा है कितने newton का 800 newton यह हो गया हमारा force जिसको हमको resolve करना है 800 newton यह काम कर रहा है इसके साथ 10 degree पे तो inclined और इसके साथ 10 degree पे काम कर रहा है now we have to resolve this along x-axis and along y-axis ठीक है ध्यान से जुनना क्या हो रहा है अगर मैंने इस 800 newton को vertical y-axis में resolve किया यह हो गया हमारा y-component अब मैं इसको 800 को थोड़ा नीचे लिख देता हूं और मैंने x-axis में resolve किया तो यह हो गया हमारा x-component fx angle क्या है angle कौन सा लेना है यह question उसके लिए important है पता करने के लिए angle क्या लेना है ध्यान में रखना the angle should always be measured with one of the axes x-axis के साथ होना चाहिए या y-axis के साथ होना चाहिए दोनों में से एक के साथ होना चाहिए यहाँ पे जो 10 degree है नहीं हम 45 degree ले सकते हैं कि 45 degree force से जुड़ा हुआ नहीं है 45 degree inclined plane से जुड़ा हुआ है तो पहले हमको यह निकालना पड़ेगा कि यह जो 800 newton है यह x या फिर y-axis के साथ कितना angle बनाता है तो उसके लिए I think हमारे लिए यह angle easy होगा find out करने के लिए यह angle हमारा force x-axis के साथ बना रहा है अब यह angle find out कैसे करेंगे easy यह total है 45 degree तो यह भी total होगा 45 degree alternate angle parallel, transversal 45, 45 उस total 45 में से 10 degree निकाल दिया तो बचेगा कितना 35 degree now is 35 degree an angle made with the x-axis or y-axis yes so now we can consider 35 degree as the angle तो इसको अगर मैं side में बनाने जाऊं तो इसको ऐसे बना सकता हूँ यह हो गया x-axis यह हो गया y-axis बार-बार बनाने की जरूरोथ नहीं है क्योंकि हम यह पहली बार देख रहे हैं 800 newton का कितने angle पे काम कर रहा है x-axis के साथ x-axis के साथ 35 degree अब इसको resolve कर सकते है vertical component and horizontal component so fy fx थोड़ा उपर लिख देते है fx angle किस के पास है y के पास के x के पास x के पास so x कौन सा component मनेगा cos component so 800 cos 800 cos 35 degree और यह क्या मनेगा इसके पास angle नहीं है y component के पास angle नहीं है so 800 sin 35 degree you can calculate the values and you can get the answer so after calculation we will get fy as something as 458.9 newton 458.9 newton and fx comes to roughly around 655.3 newton आप एक बर खुद से calculate कर लेना और एक बर चेक कर लेना मैं बहुत सारे mistakes करते रहता हूं calculation के represent के से करना है पहले fx कितना है 655 left की तरफ है negative लिखना है क्या नहीं arrow से mark कर दो left की तरफ fy कितना है 458.9 newton नीचे की तरफ negative बताना है क्या नहीं again arrow से लिखा दो नीचे की तरफ so these are our final answer understood how to resolve so how to resolve any given force resolve into two components दो component ऐसे होने चेहे कि उन दोनों केtu arrow के बीच में ही आपना resultant है उन दोनों के arrow के बीच में ही अपना resultant का arrow आई उसके बाद देखो angle किस के साथ बनना चाहिए, किस के साथ बनना चाहिए, X-axis के साथ होना चाहिए, या फिर Y-axis के साथ होना चाहिए, और किसी के साथ नहीं होना चाहिए, तो जो अंगल रहेगा, जिसके पास अंगल रहेगा, वो वो स्कॉस्पोंट नही नहींगा स्कॉंपोंट. These few questions have a look at it again, see if you have any doubt, if you have any doubt try to work on it and see if some answers are coming out of it. I hope we have we have been able to understand what is resolution of force. कि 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 लोगते हैं अगा कि भारी दोगते हैं कि अगते हैं कि अगले कि रचल कि झाल को लारे खुटा करें अगते हैं